अरे मोदू भाई बैक्डिटेट की डिग्री चाहिए क्या अरे मेरे पार भर भर के बैक्डिटेट की डिग्री आ रही है भाई कहां किसी को चाहिए तो बता देना हाँ क्या फस जाओगे अरे नहीं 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 फसेंगे बिलकुल नहीं फसेंगे क्योंकि तुझे नहीं पत यूनिवर्स्टी तो बंद हो गई दोस्तों कुछ ऐसा ही सितंबर दोजार चोवीश में अठारा तारिक को मेरे पासे कोल आया और स्टुडेंट ने मुझे बताया कि सर मैंने एक माक्षीट लिया है जो बैक डेट का है तो मैरे स्टुडेंट को बैक डेटेट के बारे में कुछ बताने से पहले ही स्टुडेंट ने कहा कि सर वो जोदपूर नैशनल यूनिवर्स्टी का है जोदपूर नैशनल यूनिवर्स्टी का डोकुमेंट ये सुनते ही मेरे दिमाग में बत्ती जल गई मैंने तुरंच से स्टुडेंट से पूछा अरे भाई भाई जल्दी जल्दी बताओ तुमारा डोकुमेंट जोदपूर नैशनल यूनिवर्स्टी का है स्टुडेंट ने कहा हाँ मैंने कहा कब लिया बुरा सर अभी लिया है मैंने अभी का मतलब सर दो महीने पहले ही लिया है मैं उसे वैरिफाई कराना चाहता हूँ यह जोदपूर नैशनल यूनिवर्स्टी का डोकुमेंट तुमें दो महीने पहले कैसे मिल गया आप भी यह सोच रहे हो ना कि बैक डेटेट डिग्री तो कभी भी मिल सकती है तो तो आज भी इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आखर यह बैक डेटेट डिग्री कैसे मिल जाती है और कैसे बन रही है और कैसे आप उस डिग्री को देखकर उसको लेकर समझ रहे हैं कि भाई साथ यह तो जैनुमन वाली है सारी चीज़े बताऊँगा इस वीडियो में बाई चिंता मत करो आप ऐसा मत सोचो कि वीडियो में कुछ नहीं है वीडियो में सारी प्रूफ के साथ बात करता हूँ मैं आपने देखेंगे ने मेरे वीडियो में मैं जादा तर आपको उसारी चीज़े दिखाता हूँ के भाई ये देख लो सचाई यह है तो इस वीडियो में भी आपको सारी चीजे में देखने को मिलेगी यानि कि विद्ध प्रूफ के साथ बात करूँगा तो नहीं वश्कार आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल एजुकेशन फोर भारत और मैं हूँ आपका दोस्त बीकेति वड़ी दोस्तों कुछ समय पहले ही यानि कि अभी दो महीने पहले ही मेरे पास भी एक कोल आया था और स्टूडेंट ने मुझे बताया कि सर उसने एक बैकडेटेड डिग्री लिया है और वो बैकडेटेड डिग्री जोदपूर नैशनल यूनिवर्स्ती का है और उसने बज़े ये भी बताया कि भई कि सर उसने गारंटी लिये कि आप गवर्मेंट जोब में भी यूज कर लो यूनिवर्स्ती के अंदर आप जाकर वेरिफिकेशन करा लो और यहां तक कि यूनिवर्स्ती की वैब साइट पे भी उसने सब मेरा डिटेल डाल के दिखाया मुझे ओ डिटेल दिख रहा है अब आप सोच रहे होंगे ना कई लोगों को पता है कि जोदपूर नैशनल यूनिवर्स्ती में स्कैम हो चुका है लेकिन कई लोग अभी भी सोच रहे होंगे हाँ हो सकता है ऐसा तो रोज होता है आज ये बहुत दिल्चस्प कहानी है इस स्टूडेंट की आप जो भी पूरी कहानी सुनोगे ना तो रियसी में आपको आज आपको जो दिमाग है ना उसका फ्यूज उड़ जाएगा मैं ऐसा इसलिए बोल रहाँ की ये पूरी कहानी आज देखना इस उड़ी हो फ्यूज नहीं उड़ जाए ना तो कमेंट करके बता देना आप मैं मान जाओंगा आपको और वो लो तो भाई साब मैंने उसी स्टुडेंट से पूछा कि यार भाई बात तो तेरी ठीक है तूने लिया है कोई बहुत अच्छी बात है बैक देटेज लेके गोर्मेंट जो अब लग जाएगा लेकिन मुझे एक बार थोड़ा से ये डोकुमेंट तो दिखा ये डोकुमेंट दिखाई कैसे दिता है तो उसने मुझे दो तरीके की सेंपल बेजे उसने बताया कि सर जिस से मैंने लिया है ना उसने मुझे सेंपल भी वेजा था और मेरा मार्क्षीट भी वैसा का वैसा ही है चलो मैं आपको पहले सेंपल दिखा देता हूँ ये मार्क्षीट मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये 2012 की है याने कि 2012 में इस तरीके से मार्क्षीट दिखाई देती थी मैं आपको इस स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ आप देख लेना ये जोदपूर नैशनल की मार्क सीट है जोदपूर नैशनल यूनियोस्टी जो की राजिस्तान की है जोदपूर में इस्टित है उस यूनियोस्टी की मार्क सीट है ऐसी दिखाई देती है फिर मैंने का कि चल अब आप वाली तो मार्क सीट को दिखा दो अगर verify कराना है तो आप करा देगे, क्योंकि मुझे तो इस बात को समझने में ज़्यादा देर नहीं लगी, लेकिन मैंने उनसे कहा कि चलो आपकी mark sheet आप भीजो, तो उसने मुझे कहा, student ने, कि सर मेरी वाली mark sheet है उसको आप verify करा दो, तो मैंने का भेजो, तो उन्होंने मेरे जो mark sheet भेजी student की, मैं आपको दिखा देता हूँ, यह 2023 की mark sheet है, मैं आपको इस क्रीन पर दिखा देता हूँ, आप घवराईए मत, टैंसर मत लीजिया, यह जो mark sheet आपको दिखाई देरी है, यह 2023 की mark sheet है, और यह जून 2023 में पास आउट यह student यहां से हुआ है, और कमाल की बात यह है, कि यह mark sheet देखने में जोरपूर राष्ट विश्व विध्याले की जैसी है, पिल्कुल हूब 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 एक तरीके से कोप्ट हूई है, आप कहते हो ना कि साब फ्रोड नहीं होता साब, आप ऐसे ही वीडियो बना देते हो साब, तो मैं उस वज़े से आज आज देखे जाना, फिर जब मैं सारी बाते बता दूँगा ना इस वीडियो में, जब आपके फ्यूज उड़ जाएंगे आज, कि यह मामला क्या है, तो मैंने इस्टुडेंट से जानने का प्रियास किया, बड़ा मज़ेदार मामला सामने आया है, इस पर तो बहुत ही क्लासिक वीडियो बनेगा, तो मैंने इस्टुडेंट से पुछा, पर कैसे लिए आपने ये, तो पुलग साब हमारे जान पिछान का एक एजेंट है, और वो यही काम करता है, तो उसने कहा था कि तुम्हारे को जोदपुर नैशनल यूनिवरस्टी के जो है, उसमें हमारे जान पि वोदपुर यूनिवरस्टी के बारे में कुछ पता भी नहीं है, बोलना है, अब मुझे के आए कि हसी आ गई, तो इस्टुरेंट ने पूछा, एक सार, आप हस क्यो रहे हैं, फिर मैंने देखा याद नहीं, किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, जो बात है, सच में उसक लेने बंद कर दिये थे, और 2017 में एक न्यूज आई थी, उस न्यूज में ये लिखा गया था, कि यूनिवरस्टी को डिजोल किया जा रहा है, यानि कि ये 2015 के बाद ये यूनिवरस्टी वर्क नहीं कर रही है, बोलना सार, ऐसे थोड़ी होता है, तो मैंने का है भई, ऐसे इसलिए मैं तुम्हें बता रहा हूं, तो बता, इस्टूडेंट ने मुझे बहुत जबरदस्ट एक चीज बताई, और चीज को देखकर, बैभी यार, शॉक्ट हो गया, क्या, इतना एडवांस हमारा देश कैसे हो गया, कमाल है, हमारे देश में ऐसे-इसे लोग भी रहते उस्टूडेंट ने मुझे बताया, कि सर वैबसाइट पे दिखाई दे रहा है, मेरा जो डिटेल है, सारा वैबसाइट पे दिखाई दे रहा है, मैंने तो उसको पैसे ही जब दिये थे, जब उसने मेरे को वैबसाइट पे दिखा दिया, अब जब वैबसाइट का नाम आय तो मेरे भी दिमाग के फ्यूज उडगे यार वैब साइट पे कैसे दिख रहा है युनिवर्स्टी तो वाकई में 2015 में मतलब बैन हो चुकी है उसके अंदर बहुत बड़ा स्कैम हुआ 28,000 डिग्रियां मिली वहां UGC की साइट पे उन डिग्रियों की लिस्ट अपलोड लेकिन आज ही इस्टुडेंट 2024 में बात कर रहा है कि उसकी डिटेल वैब साइट पे मिल रही है तो मैंने कहा कि उससे कि आपकी इपर डिटेल सेंट करना मुझे मैं देखना चाहता हूँ यार मैं भी तू देखू तो उसने बताया कि सर आप वैब साइट पे जाके आप च देखने के लिए जैसे ही गूगल में टाइप किया तो मा कसम दिमाग गूम गया आज भी वैब साइट काम कर रही है बाई साम अब सुनते जाएए ये वैब साइट कहां की है कैसे इसको चला रहे हैं ये कैसे बढ़ी कैसी दिखती है इसके बारे में चर्चा रही है मैंने क रहा था ना आपको इस वीडियो को अगर आपने कंप्लीट देख लिया तो फ्यूज उड़ जाएंगे दोस्तों ये वैब साइट जो है ये वैब साइट ही फरजी है और इस फरजी वैब साइट को बना कर लोगों को एन्रोल्ड करके इस वैब साइट के लिंक के साथ की है और इसके नाम के डोकुमेंटे चाप चाप के दे रहे हैं जब कोई बच्चा इसको सर्च करता है तो इसकी वैब साइट सामने आ जाती है और फर्स्ट नंबर पर आती है और उस वैब साइट पर जब बच्चा लोगिन में जाके देखता है तो उसका रिकोर्ड दिख तो जैसा कि जोदपूर नैशनल की बात करें तो जोदपूर नैशनल की हम वैब साइट खोलते हैं पहले जोदपूर नैशनल की website खोल लेता हूँ जिससे कि आपको क्या समझने में बड़ी आसानी रहेगी तो वो युनिवर्स्टी अपन ले लेते हैं राजिस्तान की कोई दूसरी युनिवर्स्टी मनिपाल यूनिवस्टी ले देते हैं. मनिपाल मनिपाल यूनिवस्टी मैंने आपको समझाने के लिए है जिससे कि आपको समझ में जाएं क्योंकि कई लोग ऐसे भी ना जिनको थोड़ा सा समझ में देरी से आता है तो यह जो जोदपुर नैशनल उनिवर्सटी है इसकी हम व notor साइट को ओपन कर लेते क्योंकि स्टुदेंट क्या कहते है कि सब ओन लाइन रिजल्ट है ना है यूनिवर्सटी की साइट पर दिख रहा है तो इसलिए इसको पहले ओन लाइन कर लेते हैं यहनि कि ओपन हो गई और यहां पर देखो यह इस्टूडेंट जो बना हुआ है इसमें जाकर रिजल्ट चेक करते हैं इन्रॉल्मेंट इस्टेटर्स है ना यह सारी चीजे लिखी हुई है तो हमारा जो मेंटर है वो यह है कि हम तो यह कह रहें कि यूनिवर्स्टी की जो वैप साइट है न पहले इसको भी अपन खोल के देख लेते हैं मनी पाल की को तो उसमें क्या है पहले आपन समझते हैं दोनों चीजों को समझेंगे ना तो आपन को क्या समझ बहुत आसा नीशा जाएगा तो यह मनी पाल की यूनिवर्स्टी की वैब साइट है जो इस तरीके की दिखाई दे रही है ठीक है तो हम क्या करते हैं यह यूरल आपको दिखाई दे रहा होगा ना यह जो यूरल है मनी पाल यूनिवर्स्टी का इसको हमने क्या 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 कोपी कर लिया ठीक है सब कोपी हो गया अब यह कोपी हो गया तो आप देखो मैंने एक नया टास्क खुला है यह क्या है कि आई पी एड्रेस को ट्रेकिंग करने के लिए कि ये वैब साइट कहां होस्ट कर रखी है इसका ट्राफिक कहां जा रहा है ये चीजे फ्री ओप कोश्ट है है ना तो अपने इस पे चलके इसको एक बात यहां पेस्ट करते हैं और इसकी इंफोर्मेशन लेते हैं कि ये कह यहां से मतलब चल रही है ठीक है तो देखो आप यहां पर देखना इस पे जो आई-पी एड्रेस है बेसिकली आई-पी एड्रेस की बात क्यों कर रहा हूं क्योंकि जब कभी यूनिवस्टी की कोई भी वैब साइट बनती है ना तो उसकी पूरी डिटेल वहां पे दी जात और सिटी इसमें कौन सी दिखाई दे रही है मुंबई तो यह मुंबई है ठीक है और इन्होंने जैसे नीचे आई-एस-डी में जैसे देखो अमेजन डाटा सर्विस इन्होंने ले रख किया है कंट्री इंडिया है महारास्ट शिटी यह एसिया इन्होंने यह टाइम वग यह इसका में सर्वर कहा रखा हुआ है ट्रैफिक कहा जा रहा है अब इसी के साब से जोदपूर नैशनल भी हम चेक करते हैं तो यह जोदपूर नैशनल का हमने कर लिया यूरल कोपी ठीक है यह यूरल कोपी हो गया साब यहां से कोपी कर लिया और यह हम फिर वोई आई- पेश्ट हो गया इसको हमने एंटर कर दिया अब यहां पर डिटेल देखिए आई-पी एंड वैब साइट लोकेशन जोदपूर नैशनल यूनिवरस्टी.co.in ठीक है साब यह नीदर लेंड में है अब यह यूनिवरस्टी कहां की है साला हमको आज तक समझ में यही आ रहा जोदपूर नैशनल यूनिवरस्टी जोदपूर में है यह ससरा नीदर लेंड में क्या कर रहा लेने गया है भाई अब यह नीदर लेंड में है है ना कमाल हो गया है यह तो अब तु मतलब जोदपूर नैशनल यूनिवरस्टी से कोई डोकुमेंट ले रहा है तो यह सायद मैं बता रहा हूं भी यह ली बता रहा हूं जादत तर लोगों को इसका नाम ही नहीं पता है मैं भी कोई शिटी है भाई अब देख लो भाई जाब हमारे देश के कलाकार है यह इंडिया में बैठ के नीदर लेंड के स्टूडेंट बना दिये हैं तो यहां से हमारे को पता लगता है कि साब जो यह वैब साइट है यह वैब साइट मतलब कहां से चल रही है नीदर लेंड का इसमें एडरेस दे रहा है ताकि यह लोग पकड़ में आए फसे नहीं तब आप समझेए कि यहां से मिलने वाली मार्क सीट है क्या जैनुवन हो सकती है अब साब आप का होगे साब नहीं आज हमारे देश में एजूकिशन की अगर मैं बात करूँ तो जो बैक डेट का नाम का जो एजूकिशन है वो टोटली फेक है मेरे कई सारे ऐसे वीडियोज है जिनमें मैंने बैक डेट को फरजी बताया बहुत लोगों को इससे आपती हुई कि नहीं ऐ ऐसे भी है जो जान भूजगर भी फरजाते हैं लेकिन उसका नतीजा यही होता है तो अगर आप भी बिना सोचे समझे कोई डिग्री ले रहे हैं थोड़ा सा आपको आवेर होने की जगुवत है थोड़ा सा यह दिया है न भगवान ने इसका यूज करने की जगुवत है कि ऐसा संभव कैसे हो सकता है अगर ये चीजे संभव होती तो फिर ये पब्लिक यूनियोस्टी बनाने की कोई जरूरत नहीं होती और हमारे देश में आजकर एजुकेशन की सिस्टम की बात करें इतना खराब सिस्टम हो गया है औरिजनल फरजी कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कौन औरिजनल है कौन फरजी है और सबसे बड़ी नाकामी इसमें है हमारी सरकार की जो समय रहते हुई इन यूनियोस्टियों की जांच नहीं करती है ऐसे लोगों को पकड़ती है वो जल्दी छूड़ जाते है इस वज़े से ये कारूबार करोडो रुपे का हो रहा है कई बार हम आपको शाइबर स्कैम के बारे में बताते हैं कई बार आपको हम फरोड के बारे में बताते हैं आपको बताते हैं कि बहुत करोडो रुपे का फरोड हो जाता है कोई 5000 करोड का फ्रोड गर दिया किसी ने 20000 करोड का फ्रोड गर दिया यहां तक कि state government के भी कई फ्रोड आते हैं लेकिन यह education फ्रोड भी कम नहीं है हजारो करोडो रूपे का scam है रियली बता रहा हूँ जिस दिन इसका भाणडा फूटेगा ना लोगों की नींद खराब हो जाएगी इतने लोग रोज इस स्कैम में फस रहे हैं और सबसे कमाल की बात बता हूँ इस स्कैम में फसने वाले सबी या तो पढ़े लिखे हैं या फिर लिखे पढ़े हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ये लिखे पढ़े क्या होते हैं ये जानकारी आपको कैसी लगी शेयर जरूर करना